शनि तारे तो कौन उबारे और शनि उबारे तो कौन मारे। जी हाँ, आज की मैं वीडियो लेकर आया हूं शनि देव पर। जय ज्योतिष, जय शनिदेव। आप अगर मेरी ये वीडियो सीखना चाहते हैं तो पेपर और पेन लेकर तैयार हो जाइए, क्योंकि मैं इस वीडियो में वो बताने वाला हूं जो मैं एडवांस लेवल के लाल किताब कोर्स में बताता हूं। इस वीडियो का बनाने का पर्पस सिर्फ ये है कि कोर्स की वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है, इस वीडियो को क्रिस्प कर कर आपको ज़्यादा ज्ञान दिया जा सके। यदि आपकी कुंडली में शनि देवता आपके प्रथम भाव में आ गए हैं तो ऐसी स्थिति में बैठकर वो स्वास्थ्य की स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें देते हैं। स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें आएंगी या व्यक्ति जब भी घर बनाएगा उस समय पर मेजर स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत आएंगी। ऐसे व्यक्ति को जब व्यक्ति पैदा हुआ होता है तो उसके जन्म के within span of six months भी काफ़ी हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को 50 ग्राम सुरमे की डली का उपाय करना होता है। शनि देवता अगर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में आ गए हैं तो ये आपको सबसे पहले थायराइड की दिक्कत दे सकते हैं, और अगर आप विवाहित हैं तो ये आपको आपकी मैरिड लाइफ का सुख नहीं लेने देंगे। इसका लॉजिक थोड़ा सा लंबा है क्योंकि ये घर बृहस्पति और शुक्र का होता है। यहाँ पर बैठकर शनि देवता शुक्र के साथ मित्रता करते हैं और ये दोनों मिलकर बृहस्पति देव को नाराज कर देते हैं। अल्टीमेटली इसकी डिटेल वीडियो एक अलग से पड़ी हुई है, आप वो देख लीजिएगा। अल्टीमेटली व्यक्ति अपने वैवाहिक जीवन को एंजॉय नहीं कर पाता, वो किसी भी कारण से हो सकता है। दोनों में से एक की हेल्थ का ख़राब होना, दोनों में से एक की नौकरी का चला जाना, या व्यापार का ना चलना, या आपस में अनबन हो जाना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना, या एक दूसरे से दूर रहना। ऐसी स्थिति में कंठ पर केसर का तिलक लगाएं और 43 दिनों तक मंदिर जाने का उपाय करें। अगर शनि देवता आपकी कुंडली में तीसरे भाव में हैं तो ये यहाँ बैठकर आपके स्टमक संबंधित इश्यूज देंगे और आपकी प्रॉपर्टी में दिक्कत देंगे। या तो प्रॉपर्टी में पैसा फंसेगा या प्रॉपर्टी बन ही नहीं पाएगी। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को चाहिए कि व्यक्ति 3 कुत्तों को भोजन कराए नियमित रूप से। जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं उनको नियमित रूप से भोजन डालता रहे। अगर कुंडली में शनि देवता आपके चौथे भाव में आ गए हैं तो चौथे भाव में शनि देवता बैठकर आपकी माता को समस्या देते हैं। यहाँ पर शनि देवता धर्मी हो गए हैं लाल किताब के हिसाब से, बाकी दिक्कत नहीं करेंगे, अपने दोष कम हो जाएंगे, अपने दोष कम हो जाएंगे, परंतु माँ को दिक्कत होगी और फाइनेंस संबंधी दिक्कत यहाँ पर आ सकती है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को चाहिए कि 4 किलो कच्चा दूध लेकर उसे जल प्रवाह करे, किसी भी सोमवार या शनिवार के दिन लाभ प्राप्त होगा। शनि देवता का सबसे खतरनाक स्वरूप आता है कि अगर शनि देवता पांचवें भाव में बैठे हैं, देखिए, शनि देवता यदि पांचवें भाव में बैठ जाएं तो वो संतान के लिए सबसे अधिक समस्या क्रिएट करते हैं। यहाँ पर बताया जाता है शनि देवता अगर पांचवें भाव में आ गए तो इन्हें बोला जाता है बच्चा खाने वाला सांप। शनि देवता पांचवें भाव में बैठकर अत्यधिक समस्या प्रदान करते हैं संतान कर को, खास करके नर संतान को। नर संतान की डेथ तक यहाँ पर हो सकती है या नर संतान होती ही नहीं है। ऐसे में मिसकैरिएज और एबॉर्शन होना स्वाभाविक है व्यक्ति के साथ। ऐसे में व्यक्ति को 10 बादाम का उपाय करना चाहिए। 10 बादाम मंदिर में ले जाकर रखने चाहिए और उसमें से 5 बादाम वापस लाके अपने घर में रखने चाहिए। छठे भाव में अगर कुंडली के में शनि देवता आ जाते हैं तो ऐसे में शनि देवता आपके पैरों से संबंधित समस्या देते हैं। शनि देवता यहाँ पर आपको घुटनों पे चोट लगना, घुटनों पे चोट का निशान होना, घुटनों में दर्द होना, ऐसी समस्याएं देते हैं। तथा साथ ही यहाँ पर बैठकर शनि देवता गरीबी और निर्धनता का योग बनाते हैं अगर शनि देवता यहाँ पर खराब अवस्था में है तो। यहाँ पर व्यक्ति को कुलिया लेनी है मिट्टी की, उस मिट्टी की कुलिया में तेल डालकर परछाई देखकर उसको गंदे नाले के पास दबा देना है। यही इसका एक सटीक उपाय होता है। साथ ही व्यक्ति को यहाँ पर जो मजदूर वर्ग होता है उसे चमड़े के जूते दान में देते रहना चाहिए, लाभ प्राप्त होगा। शनि देवता का सातवें भाव में फल। सातवें भाव जो होता है शनि देवता का, उसे शनि देवता का उच्च फल कहा गया है और यहाँ पर बैठकर शनि देवता अच्छी, अच्छे रिजल्ट्स भी देते हैं। जिसका शनिदेव सातवें भाव में बैठा है वो व्यक्ति अत्यधिक चालाक भी होता है, कौवे की सी चालाकी होती है। परंतु सातवें भाव में शनि देवता बैठे हैं तो आप इस शनि देवता को खराब ना करें। विशेषकर आपका खान-पान सही होना चाहिए। आप यहाँ पर मदिरा का अत्यधिक सेवन करके, शनिवार के दिन मदिरा का सेवन करके, फिश का सेवन करके या नॉनवेज का सेवन करके शनि देवता को खराब कर रहे होते हैं और ये शनि देवता का यहाँ पर खराब होना आपके लिए काफ़ी परेशानी का कारण बनता है। ऐसा ना करें। शनि देवता यदि आपकी कुंडली में आठवें भाव में आ गए तो ये आठवें भाव में बैठकर आपके दोबारा घुटनों को, जांघों को और गुप्तांग को परेशानी करते हैं। अब यहाँ पर स्थिति वैसे तो खराब नहीं होती क्योंकि ये हेडक्वार्टर है, परंतु आपको ये देखना है कि टक्कर की स्थिति में पहले भाव में अगर सूर्य देवता आ गए तो ये मेजर हेल्थ इश्यूज आपको दे सकता है, मेजर सरकारी समस्याएं दे सकता है। कई बार यहाँ पर बैठकर शनि देवता क्रोनिक डिजीज भी दे देता है यदि उसका राहु से कोई संबंध बन रहा है तो।
ऐसी स्थिति में 800 ग्राम उड़द जल प्रवाह करें। अगर कुंडली में नौवें भाव में शनि देवता बैठे हैं, शनि देवता आपके भाग्य स्थान में आ गए हैं, तो ये आपके भाग्य में रोड़ा अटका सकते हैं। डिपेंड करता है बृहस्पति देवता पर वो कुंडली में कहाँ बैठे हैं और किस स्थिति में बैठे हैं। परंतु यहाँ बैठकर शनि देवता आपको बैक की समस्या देंगे ही देंगे, रीढ़ की हड्डी की समस्या देंगे ही देंगे। बैक पेन होना, स्लिप डिस्क होना, यहाँ पर ये आम बात हो जाती है। ऐसे ऐसे में व्यक्ति को नौ दिन गंगा स्नान करना चाहिए, जो उसके लिए अत्यधिक उत्तम रहता है। शनि देवता यदि दसवें भाव में आ जाए, अब दसवां भाव शनि देवता का खुद का भाव है, यहाँ पर शनि देवता अक्सर अच्छे रिजल्ट ही दिया करते हैं। परंतु यदि व्यक्ति ने शनि देवता को यहाँ पर खराब किया हुआ है, जैसे कि सिम्टम्स मैंने पहले बताए हुए हैं, यहाँ पर शनि देवता आपके लिए समस्या का कारण बनेंगे। आदमी को शराब, नॉनवेज, इन चीज़ों से परहेज करना चाहिए। खास करके शराब पीकर यदि वो अपने साथी के साथ फिजिकल रिलेशन भी बनाता है तो समस्याएं ज़्यादा क्रिएट होंगी। दसवें भाव का शनि अत्यधिक अच्छे रिजल्ट देता है। ये सबसे ज़्यादा खराब होता है यदि व्यक्ति अपने नाम पर मकान बना ले तो। अगर व्यक्ति ने अपना मकान बना लिया तो यहाँ पर शनि देवता नाराज हो जाते हैं। ऐसा व्यक्ति को नहीं करना चाहिए, करना ही पड़ जाए तो उपाय कर कर करें। शनि देवता यदि ग्यारहवें भाव में है आपकी कुंडली में, तो शनि देवता का खुद का भाव होता है, परंतु इस भाव पर बृहस्पति का प्रभाव भी होता है और कई बार शनि देवता यहाँ बैठकर समस्या का कारण बन रहे होते हैं। शनि देवता के आपको कोऑर्डिनेट्स चेक करने हैं और बृहस्पति की स्थिति को देखना है कुंडली में कैसे हैं और बृहस्पति देवता कुंडली में कहाँ बैठे हैं। यदि शनि देवता यहाँ पर ज़्यादा समस्या कर रहे हैं तो सात सरसों की तेल की बूंदें कच्ची ज़मीन पर गिराकर उपाय किया जा सकता है। आपने देखा भी होगा, कुछ लोग आपने देखा है जो लोग मदिरा पान करते हैं, तो मदिरा पान करने वाले लोग मदिरा को ग्लास में लेकर और उसको थोड़ा सा छिड़क कर या बोतल से पहले थोड़ा सा ज़मीन पर गिराते हैं। वो कच्ची जमीन ज़मीन पर गिराने का रिचुअल होता है। उसका मतलब ये होता है कि जो शराब है, जो शनि देवता है, को उसको हमने कच्ची ज़मीन पर गिराकर सातवें भाव में जहाँ शनि देवता उच्च के होते हैं वहाँ पर पहुँचा दिया। शनि देवता बारहवें हाउस में सबसे अच्छी स्थिति, सबसे उत्तम स्थिति, अगर आपने शनि देवता को खराब नहीं किया है तो। अगर आपने बारहवें भाव में बैठकर शनि देवता को नाराज कर लिया शराब का सेवन करने से, कबाब का सेवन करने से, तो शनि देवता खराब रिजल्ट देंगे। अदरवाइज शनि देवता आपको धन धान्य भी देंगे, लग्जरीज भी देंगे, सैया सुख भी देंगे और आपके जीवन में मकान घर आदि भी बनेंगे।